तो 22 तारीख से आपका री मेडिकल स्टार्ट हो जाएगा, ज़्यादा दिन नहीं रह गया आपका री मेडिकल में। तो यहाँ पर जितना भी आपका मेडिकल में पॉइंट्स बना है, वो आपका मतलब कि ऐसे बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स देखें जो बनना नहीं चाहिए था, बिना मतलब का फालतू में आपको पॉइंट्स बनाया गया है, बट उसको लेकर आपको परेशान नहीं होना है, वो सारा का सारा इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और इसका ट्रीटमेंट और साथ में आपका इसका क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए वो सारा चीज़ हम बताएंगे। अधिकतर आपका बात करें तो इस बार मेडिकल में आपका 80% ऐसा पॉइंट है जो सीवीएस से रिलेटेड है और आपका बीपी और आपका एक है आपका ईसीजी। ये तीन जो पॉइंट्स आपको बताएं अभी, ईसीजी, सीवीएस और बीपी। बीपी सीवीएस का कनेक्शन थोड़ा बहुत मैच करता है, ठीक है, और आपका ईसीजी थोड़ा सा अलग है। इसमें अगर आपका एबनॉर्मल रिपोर्ट आया है तो इसको लेकर आपको टेंशन नहीं लेना है कि अब तो मेरा ईसीजी दिल का कोई ऐसा बीमारी तो नहीं हो गया, बट आपको बता दें कि आपका ये नॉर्मल सा है। और इसमें अधिकतर हम देखें कि बाद में जाकर री मेडिकल में सारे के सारे बच्चे फिट होते हैं। अभी वही हम आपको दिखाएंगे, अभी पूरा वीडियो इसी पर हम बनाने वाले हैं कि जितना आपका पॉइंट्स है तो उसका अभी से ही अगर आपको बता दें तो आपके पास टाइम उतना है नहीं कि आप वेट करेंगे, तो हमको लगा कि जितना जल्दी हो सके और जितना भी बच्चे अभी मेडिकल में अनफिट हुए हैं और उनका रेड कार्ड दिया गया है तो उनका सारा का सारा हम बात कर ले। और अधिकतर पॉइंट्स हमको लग रहा है आपका इसी में है और सर्जरी वाले माइनर कुछ हैं और माइनर वाले घबराएंगे नहीं। देखिए माइनर वाले अगर फ्लैट फुट में प्रॉब्लम आपका क्रिएट हुआ है, आपका ईएनटी में अगर किसी का दिक्कत है, जैसे कि आपका नाक का हड्डी वगैरह डीएनएस में, देखिए क्या है कि डीएनएस का वहाँ पर एक ही जांच होगा आपका, नाक के अंदर आपका एक पिन डालकर जांच किया जाएगा। अगर वो आराम से चला जाएगा आपके अंदर नाक में तो कोई मतलब कि वहाँ पर ऐसा जांच होता है। और आपका कान का बात करें तो कान में आपका वाइट स्पॉट, वाइट स्पॉट वाले एक बच्चे थे जिन्होंने री मेडिकल जाकर आगे क्लियर किया था। सर्जरी वाले भी कुछ बच्चे थे, सर्जरी आपका सही होना चाहिए। देखिए सर्जरी में भी कुछ ऐसा प्रॉब्लम है कि सर्जरी आपका एक तो पुराना सर्जरी होना चाहिए और माइनर वाले डीएनएस के बच्चे जो भी हैं वो सर्जरी ना कराएं, ओके। और जिनका ज़्यादा प्रॉब्लम है उनको लग रहा है कि हम बिना सर्जरी का नहीं होगा, बट उसको भी अभी आपको इग्नोर करना है क्योंकि डीएनएस का सर्जरी छोटा मोटा सर्जरी नहीं होता है। आपको बता दें कि इसमें काफ़ी ज़्यादा खर्च आपका लग जाएगा, तो अभी वेट करिए, ओके। ये जितना आपका माइनर माइनर का अगर सीन है तो आप सर्जरी ना कराएं, नहीं तो अनफिट हो जाएंगे जाकर री मेडिकल में भी, क्योंकि सर्जरी में भी कुछ ऐसा सीन है कि उनको ओल्ड चाहिए, ठीक, क्योंकि आपको वहाँ पर ट्रेनिंग कराना है। अगर आपका घाव सूखेगा ही नहीं तो प्रॉब्लम क्रिएट होगा, ओके। तो आपका सर्जरी भी ओल्ड ही होना चाहिए। और प्राइवेट पार्ट्स का अगर आप हाइड्रोसील वगैरह का सर्जरी कराएं तो वो भी आपका ओल्ड होना ज़रूरी है, ओके।
तो सबसे पहले पॉइंट्स देखते हैं आपका एल एफ टी, इसमें क्या सीन है। ये देखिए, अगर आपका इसमें पॉइंट्स बना है, रीढ़ का हड्डी वगैरह, देखिए अभी उसका भी बात करेंगे। रीढ़ का हड्डी आपका स्पाइनल इंजरी, मतलब कि स्पाइनल में भी काफ़ी सारे प्रॉब्लम आए हैं पालम के अंदर स्पाइनल में, और ईएनटी का तो बहुत बुरा हाल रहा कानपुर के अंदर। और गोरखपुर में आपका बात करें तो C B S, C C जी वगैरह में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है यहाँ पर। बाकी एस एम सी में कुछ हमको ऐसा नहीं लगा, ज़्यादातर प्रॉब्लम आपका eighty percent C B S, C C जी और बी पी से रिलेटेड आया है, तो उसका हम बात करेंगे। और साथ में एल एफ टी और आपका स्पाइनल और सर्जरी और डी एन एस वगैरह देख लेंगे। तो देखते हैं यहाँ पर क्या ट्रीटमेंट वगैरह होता है इसका। तो एल एफ टी में अगर बात करें आपका, तो ये देखिए पिछला इंटेक में इनका था एक दोस्त का, तो उसने बताया कि देखिए कैसे क्लियर किए थे ये। तो सबसे पहले बात तो यहाँ पर आपको जितना भी मसालेदार चीज़ खाते थे आपने, स्पाइस फूड मतलब कि काफ़ी ज़्यादा पहले अगर आप खाते थे इसको, तो अब इग्नोर करना है, अब आपको इसको इग्नोर करना है। आपका जो भी पॉइंट्स हो आप सुनिएगा, आपका इस C B S, C C जी वाले भी ज़्यादातर अब अपना हेल्दी खाना पर ज़्यादा ध्यान देंगे। जब तक उनका मेडिकल री मेडिकल जो आने वाला है तब तक आप अपना खान पान में बिल्कुल एकदम सुधार कर लेंगे। पॉइंट्स आपका कुछ भी हो, बॉडी में ही जाना है खाना खाएंगे तो, और उसका असर आपका पूरे बॉडी पर पड़ने वाला है। तो ध्यान इस बात का देंगे कि पहले तो आपको जिसका भी जो भी पॉइंट्स है खान पान में पहला आपको सुधार करना है। पानी का मात्रा आपका बॉडी का बढ़ा देना है कि जितना आप बॉडी को हाइड्रेट करेंगे उतना बॉडी आपका अच्छे तरीके से वर्क करेगा। देखिए <laughs> जो डॉक्टर वाला काम हमको करना पड़ रहा है, ठीक है, जो आप इस, क्योंकि देखिए क्या है कि बहुत सारे ऐसे बच्चे जो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, उनके पास इतना फ़ी नहीं है कि डीएनएस का वो सर्जरी चालीस हज़ार का जाकर कराएंगे, ठीक। तो सबसे बढ़िया और ये सस्ता आपका मतलब कि मेरे पास मतलब कि Ara Wala ये यूट्यूब चैनल को ही आप लोग एयरफोर्स का मेडिकल हॉस्पिटल मान लीजिए, और आप इस पर अगर भरोसा करेंगे तो आपका मेडिकल जो री मेडिकल आपका आने वाला है उसमें कोई आउट नहीं करेगा आपको, क्योंकि ये पिछला पूरा इंटेक आप री मेडिकल का प्लेलिस्ट अगर उठा कर देखेंगे ना तो आपका पूरा समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर, और खाने में आपका मसालेदार चीज़ को एक हटा देना, पूरा साफ हटा दीजिएगा। और पानी जितना हो सके फिल्टर वाटर पिए, दम भर पानी पीजिए, और ड्राई फ्रूट्स लीजिए प्रोटीन वाला, और साथ में आपको जूस वगैरह, यानी कि हाइड्रेट, आपको बॉडी को हाइड्रेट करने वाले ज़्यादातर आपको लेना है, ठीक है। तो जैसे आपका जूस हो गया, मौसमी का हो गया, अनार का जूस हो गया, तो ये सब चीज़ लीजिए ताकि आपका बॉडी हाइड्रेट रहे, ओके। और अब यहाँ पर देखिए एल आई वी यानी कि लिव डॉट फाइव टू आपको मेडिकल स्टोर पर ये सिरप उपलब्ध हो जाएगा। L I V dot five two ये आपके मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध होगा, और इसको जाकर आप मेडिकल की दुकान पर से ले सकते हैं। साढ़े तीन सौ का आपको ये सिरप मिल जाएगा। अब ये आपके डिपेंड है कि कौन सा छोटा वाला लेंगे कि बड़ा वाला। तो ये अगर आप सिरप ले लेंगे तो आपका एलएफटी का जो प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पर देखिए इन्होंने क्लियर यहाँ पर दिखाया है यहाँ पर कि यही मैंने लिया था सिरप सर, डॉक्टर को दिखा कर मतलब कि ये लिए थे। तो इनका सही गया था और री मेडिकल clear हो गया था। तो जिनका पॉइंट है, ये मेरे बात को फॉलो करिए और अपना काम कर लीजिए, ठीक। और आगे दिखाते हैं। अब यहाँ पर इन्होंने देखिए क्या बताया कि ज़्यादा प्रॉब्लम होने पर डॉक्टर से चेक कराना है भाई। मेरा एक, मेरा दो दोस्त हैं, ठीक है। तो E C G D N S L F T था। तो गोरखपुर में ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा है, डॉक्टर बहुत अच्छे हैं, एल एफ टी में टाइम लग रहा है, ठीक है। ओवरऑल बढ़िया रहा आपका, आपके आगे दिखाते हैं। तो आगे इन्होंने क्या बताया कि ई सी जी वाली, ई सी जी एंड वेट वालों को पाँच की and E N T ortho वालों को छः को C B S and surgical के साथ के टोटल चालीस कैंडिडेट यहाँ पर मौजूद थे। और आगे बात कर लेते हैं तो देखिए यहाँ पर ईयर वैक्स में दोनों फिट हो गए, ईयर वैक्स में दोनों फिट हुए थे। आपको बता दें कि ईयर वैक्स में भी पॉइंट बना है, जिनका कान सही से साफ नहीं था इस बार का मेडिकल में, उनका भी पॉइंट बना है। तो ऐसे बच्चे आप एकदम रिलैक्स रहें, आप फिर से कान साफ़ कराइए और कान वहीं पर साफ़ कराएँ जहाँ पर मशीन से कान साफ़ होता है, नहीं तो खोद खाद कर आपका कान पिन से अलग ही खून ऊन आ जाएगा, दिक्कत हो जाएगा फिर आपका। तो मशीन का जहाँ पर भी व्यवस्था है कान वहीं पर साफ़ कराएँ, अदरवाइज आप झोला छाप डॉक्टर से कान साफ़ कराने से बचें। आगे देखते हैं ऑर्थो। ऑर्थो क्या मतलब कि हड्डी से जो भी रिलेटेड ग्यारह बच्चे थे, अभी भी आपका स्पाइनल में काफ़ी ज़्यादा बच्चों को पालम के अंदर पॉइंट बना है, सात फीट हुए थे ग्यारह में से। आगे बात करते हैं, ये सारा आपका देखिए जो जब री मेडिकल होता है आपको बता देते हैं कि आपका जो भी पॉइंट होता है पॉइंट के हिसाब से ग्रुप बनाया जाता है। मान लीजिए कि ऑर्थो वाले हैं जिनका हड्डी से दिक्कत है वो उनका पॉइंट अलग हो जाएगा, ई एन टी वालों का अलग हो जाएगा ग्रुप और आई वालों का अलग ग्रुप हो जाएगा। ग्रुप वाइज जो भी बच्चे होते हैं जिनका जो पॉइंट होता है, ई सी जी का है तो अलग उनका हो जाएगा, सी बी एस है तो उनका अलग हो जाएगा। तो ग्रुप वाइज आपका री मेडिकल होता है। तो E C G and C B S के अठारह बच्चे थे इसमें, सारे के सारे फिट हो गए। तो अब आपके मन से डर खत्म हो गया होगा कि सर सच बता रहे हैं, हाँ इस ये कोई आपका प्रॉब्लम नहीं है। हम बहुत सारे बच्चे को बताएँ कि इसमें दिक्कत वाला सीन ही नहीं है। आप डॉक्टर से बिना मतलब का जाकर दिखाएंगे, वो बार बार आपका ईसीजी जब कराएंगे आपका ईसीजी का रिपोर्ट नॉर्मल ही आना है, जा करा लीजिए, इको का टेस्ट कराइए, आप जाकर देखिए आपका ईसीजी हर बार नॉर्मल आएगा। अब सर बोलते अब आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा सर तो वहाँ पर क्यों एबनॉर्मल आ रहा है, यहाँ बार बार करा रहे नॉर्मल आ रहा है, वहाँ पर एबनॉर्मल क्यों आ रहा है? तो वहाँ पर आपका देखिए क्या है कि वहाँ पर कुछ तो गड़बड़ किए होंगे आप लोग।
ठीक, पल्स रेट आपका कुछ इधर उधर हुआ होगा, कुछ भी हो सकता है वहाँ पर, तो कुछ घबराहट अंदर हुआ होगा, इससे आपका ईसीजी में जो इको है वो घबरा, मतलब कि जो वहाँ पर ऊपर नीचे आपका जाता है वो सही नहीं, आपका जो सही नहीं गया होगा, इसके कारण आपका वहाँ पर प्रॉब्लम हुआ होगा। बट मेरे ख्याल से इसके बाद अगर आप जाएंगे ना तो ईसीजी जब तक आपका सही नहीं आएगा तब तक वहाँ से छोड़ेगा नहीं सब, यानी कि री मेडिकल में ऐसा सीन होगा आपका कि ईसीजी आपका वो क्लियर करा कर ही वहाँ से हटाएंगे, सीबीएस भी आपका क्लियर कराएंगे, then BP वगैरह सारा का सारा चीज़ आपका एक एक पॉइंट जो नॉर्मल वाला है वो क्लियर हो जाएगा आपका। तो ज़्यादा बच्चे सर्जरी एंड ऑर्थो में ही आउट हुए थे। सर्जरी में क्यों आउट हुए आपको बता देते हैं कि सर्जरी में क्या था कि जो सर्जरी हुआ था वो सही तरीके से सूखा नहीं था, ठीक, या वो सही तरीके से सर्जरी हुआ ही नहीं था। अब आगे बात करते हैं कि क्या है। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए ई सी जी ये तो बात कर लिए, और वहाँ पे green card and red card आपका दिया गया। टोटल चालीस में से चौबीस बच्चों को मतलब कि ग्रीन कार्ड गोरखपुर में से मिला था। तो आप समझ ही सकते हैं कि क्या मेडिकल का सो चंडीगढ़ वगैरह, ठीक, चंडीगढ़ तो ऑलमोस्ट सारे के सारे फिट हुए। ज़्यादा बच्चे सर्जरी एंड ऑर्थो में ही आउट हुए थे। एंड एट फरवरी का रिजल्ट के लिए बुलाया, आठ फरवरी। और, और बाकी हमको पॉइंट्स देखते हैं क्या क्या थी। ईजी है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। साठ से सत्तर परसेंट जो बच्चे फिट हो रहे हैं वो पॉइंट में ई सी जी एंड सी बी एस में नाइन्टी परसेंट फिट हो रहे हैं। तो जिनका अभी ई सी जी सी बी एस है वो तो अब यहाँ से अपना दिमाग को फ्री रखे, क्योंकि आप मेरे पास मतलब कि व्हाट्सएप पर यही भेजते हैं कि सर बताइए पॉइंट्स। अब हम काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए थे कि इतना ज़्यादा व्हाट्सएप पर मैसेज आने लगा था और टेलीग्राम में भी अब आने लगा है। तो काफ़ी ज़्यादा पॉइंट से रिलेटेड मैसेज काफ़ी ज़्यादा आ रहा है कि सर इसमें पॉइंट है, क्या होगा, कैसा सीन होगा। तो मेरे को लगा कि वीडियो बनाने से मतलब कि ये सोल्यूशन ख़त्म हो जाएगा कि सारे बच्चे तक वीडियो पहुंचेगा और उनका मतलब कि एक बार में ही सबको सब कोई अगर देख लेगा तो उनका काम भी हो जाएगा और मेरा भी टाइम बचेगा। तो ठीक है, और बाकी का तो हम आपका रिप्लाई देते ही हैं, बट क्या है कि बहुत ही ज़्यादा मैसेज आता है, आप लोग समझ सकते हैं कि कितना मैसेज आ रहा होगा। ई सी जी एंड सी बी एस में नब्बे परसेंट बच्चे फिट होते हैं, समझ गए आप लोग ना। तो आगे देखते हैं, आप आगे देखिए, यहाँ पर बात करते हैं और आपका हम्म, और भाई इनका तो पता है नहीं मेरे को, सुनो भाई आगे आपको बताते हैं पूरा का पूरा। देखिए और कोई सीन देखते हैं क्या था आपका वीडियो देखकर ही मैं गया था, ग्रीन कार्ड मिल गया, ई सी जी का पॉइंट था। अभी आपको दिखाते हैं, देखिए यहाँ पर गोरखपुर से री मेडिकल था इनका, दिख रहा है आपको पूरा, देखिए ठीक। और ये क्या बोले कि आपका वीडियो देखकर ही गए थे और मेरा ग्रीन कार्ड मिला, ई सी जी का पॉइंट था इनका। और ये जितना भी होते हैं हम आपको बताते हैं कि सारे बच्चे ऐड रहते हैं, इनको मोटिवेट करना और इनको समझाना सही तरीके से, then इनको ग्रीन कार्ड, अब यही एयरमैन बनते हैं जाकर। और बाकी के क्या, बाकी के चैनल का ये सब काम नहीं है, आप भाड़ में जाएं पर आपका होगा नहीं होगा, आप क्या थे क्या नहीं थे, तो यही होता है हमको पूरा। तो हमको मेरा, मेरा काम यही है कि हमको एयरमैन बनाकर यहाँ से भेज देना है, ठीक ठीक, क्योंकि पूरा का पूरा वैकेंसी को हमको भरना होता है। तो आगे देखिए यहाँ से कानपुर का रिपोर्ट देखकर ही फिट कर दिया। अब यहाँ पर ऐसा सीन था कि कानपुर में अभी किस टाइप का मेडिकल हो रहा है, वही आपका ऊपर ऊपर, मतलब कि कुछ भी मारो यहाँ से हटाओ जल्दी, यहाँ पर चार पाँच पॉइंट बनाओ, यहाँ से एक पॉइंट बना दो ईसीजी का और एक बना दो कि E C G abnormal, C V S से यहाँ पर रिव्यू मार दो और एक बना दो यहाँ पर एल एफ टी का, और कोई पॉइंट दिख रहा है ऊपर ऊपर तो एक और मार दो, मतलब कि पॉइंट का वहाँ पर कोई कमी नहीं। कानपुर अगर आप जाएंगे तो पॉइंट का कोई कमी नहीं है वहाँ पर। बट आपको बता दें कि प्लस पॉइंट ये भी है कि कानपुर में अगर आपका पॉइंट बनेगा ना तो यहाँ पर जाकर आपका गोरखपुर में उसका भरपाई हो जाता है, ठीक। जैसे कि देखिए कानपुर का रिपोर्ट क्या है क्या नहीं है वो तो डॉक्टर देखेंगे जब गोरखपुर वाले, वो सीधे वहाँ पर आपको ग्रीन कार्ड दे देंगे। उनको अगर लगेगा कि बच्चा सही है, इसका पॉइंट बनाने का कोई सीन ही नहीं था, ये तो पॉइंट गड़बड़ है, बनने का कोई मतलब ही नहीं है, तो यहाँ पर इनको सीधा क्या है कि देखिए कानपुर का रिपोर्ट देखकर ही फिट कर दिया गया। अब आगे क्या है क्या नहीं, जांच उच हुआ नहीं, सीधे फिट और ग्रीन कार्ड। अब क्या चाहिए आपको बताइए। अब आगे दिखाते हैं। एक आई का डॉक्टर वो अभी बहुत मतलब कि अभी नहीं था, तो आगे आपको बता, एक फ्लैट फुट, चार hand band, flat foot fit हो गया था। अब आपको बता दें कि फ्लैट फुट में जिनको पॉइंट बना है अभी उनका अभी देखा जाएगा। फ्लैट फुट का तो कोई इलाज है नहीं भाई, अब कहाँ कहीं पर भी चले जाइए डॉक्टर के पास, माइनर है तो आप बच जाएंगे, री मेडिकल में पक्का आप बचेंगे, ठीक। और जिनका मेजर होगा उनका दिक्कत हो जाएगा। तो हैंड बैंड कैसे चेक हो रहा है, तो एंगल आपका देखिए, एंगल जो है 18 से ज़्यादा ना हो, आपको ध्यान देना कि आपका एंगल 80 डिग्री से जो आपका सॉरी आपका 18 18 डिग्री से आपका जो एंगल है वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और हैंड बैंड ज़्यादा मतलब कि हैंड बैंड ज़्यादा मतलब कि पूरा फिट हो रहे, हैंड बैंड वाले जो भी बच्चे हैं वो फिट हो जाएंगे, ध्यान दीजिएगा, आपका कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको वहाँ पर फिट हो जाएंगे आप लोग। अभी सीवीएस के बारे में बात करेंगे, वीडियो आप लोग छोड़ कर मत जाइएगा। तो डीएनएस के सर्जरी वाले अनफिट हो रहे हैं यहाँ पर, हाँ फिट हो जाएंगे। अब आपके देखिए हैंड जिनका डिजिटल ट्रेमर्स लिखा है हाथ कंपन में, उनको बताया गया कि हैंड में डिजिटल ट्रेमर वगैरह का सीन आ गया है उनका, और वो भी फिट हो जाएंगे, उनको भी दिक्कत नहीं होगा। अगर कानपुर में ये पॉइंट बना है तो आप फिट होंगे गोरखपुर में, कहीं पर भी पॉइंट हो हाथ कंपन वाले आराम से उनका फिट हो जाएगा। ये सब आपको बता दें ये नॉर्मल सा पॉइंट है, ये आपके डर और घबराहट के चलते या आप उसी टाइम हुआ हो, ठीक, या कुछ एक्सरसाइज करने के बाद ऐसा हो गया आपका, तो ये आपका हो जाता है। बट ये री मेडिकल में आपका सही हो जाता है। जिस डॉक्टर में मेरा ईसीजी का रिपोर्ट देखा वही हैंड ट्रेमर देख रहा था और स्किन में भी एक फिट हो गया, स्किन वाले भी बच्चे फिट हो जाएंगे। अब आगे बात करते हैं, देखिए इनका पहला तो इनका ग्रीन कार्ड मिला था, सॉरी रेड कार्ड मिला था, then जाकर अब ग्रीन कार्ड मिला। तो यहाँ पर हम आपको इसलिए दिखाते ताकि आपको भी लगे कि लेफ्ट वालों का कल ग्रीन कार्ड मिल गया, एल एफ टी, तो सही है आपका, कोई दिक्कत नहीं होगा। और आगे और देखते हैं सात फरवरी का, देखिए इनका पॉइंट क्या था, मेडिकल का देखिए री मेडिकल का ये लंबा सा वीडियो होगा, बट आपके लाइफ का सवाल है, एयरमैन बनने के लिए आपको ये वीडियो देखना ही पड़ेगा। तो इनका सात फरवरी का टाइम मिला था, इनका पॉइंट देखिए क्या क्या था। ईसीजी का पॉइंट था, सीवीएस का पॉइंट था, clear हो गया। क्या था? ईसीजी सीवीएस का पॉइंट है, clear हो गया। अब आपको मन से डाउट तो अब तो निकालिए, एक तो अब पहले दिखाया, अब आप देखिए ये दोनों पॉइंट कहाँ चेक हुआ था, तो सर ग्वालियर में। बाकी का पॉइंट कहाँ, मतलब कि वहीं पर कुल बारह लोग थे ईसीजी में उस दिन, और रेफर भी नहीं, मतलब कि रेफर भी कर रहे थे झांसी, बाकी कुछ का लखनऊ और झांसी में रेफर मिला था। और यहाँ पर देखिए, अब इनको अब आपको बता दें कि ये दवा आप ले सकते हैं जिनका भी सीवीएस का दिक्कत है, बीपी का और ईसीजी का। हम बात कर रहे हैं बीपी, सीवीएस, ईसीजी का, तो यहाँ पर ही आप टैबलेट को ले सकते हैं सिप्लार, ठीक, सिप्लार ए एल चालीस, ठीक। एक बार और आपको याद दिला दें, सिप्लार ए एल चालीस ये टैबलेट है। आपको बता दें कि ये आपका मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध हो जाएगा। इसका प्राइस अगर आपको बता दें तो ये आपको करीब सतहत्तर रुपये के समथिंग पड़ेगा, छिहत्तर पॉइंट थर्टी सिक्स इसका दाम है। तो अभी देखिए यहाँ पर ऊपर नीचे थोड़ा दाम हुआ होगा, एक साल हो गया। तो अभी इसको आप जाकर ले लीजिए मेडिकल से, इसमें आपको पंद्रह टैबलेट मिलेगा पर डे, एक एक मारिएगा। और जिस दिन आपका री मेडिकल होगा उसके पहले भी आपको, और उसके कुछ देर पर उस, मतलब कि मेडि री मेडिकल स्टार्ट होने से पहले आपको इस टैबलेट का यूज कर लेना है। ध्यान दीजिएगा, जिनका भी C B S, B P वगैरह और ई सी जी का पॉइंट है, री मेडिकल से कुछ देर पहले, यानी कि जैसे ही वो स्टार्ट होने वाला होगा उसके पहले आप इस दवा का डोज ले लीजिएगा, ताकि इसका असर पड़े वहाँ पर और आपका सब कुछ नॉर्मल रहे। इसका यूज करना है। ये तीनों जिनका भी पॉइंट है, सिप्लार एल चालीस का आप यूज कर लीजिए और इसका डॉक्टर से दिखवा भी सकते हैं कि इसका क्या मतलब है। मेरे को इनको ये क्लियर किए थे इसीलिए आपको बता दिए, ताकि आपका मतलब कि काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाए। ये देख सकते हैं कि सर मैंने मेडिसिन का यूज किया था और इनका पॉइंट भी आपको दिखा है, C B S C C G का पॉइंट था, जैसे कि अभी नहीं देखे होंगे तो एक बार और दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए ई सी जी सी बी एस का पॉइंट clear हो गया था इनका, ठीक है। तो आप भी सिप्लार एल चालीस का यूज करके, ये जो दवा है इसका यूज करके आप ए, सस्ता भी पड़ेगा आपको। देख सकते हैं यहाँ पर प्राइस लिखा भी है, इक्यासी रुपया लिखा है यहाँ पर, ठीक। अगर आप इसको लेंगे मतलब कि होलसेल से तो काफ़ी सस्ता भी मिल जाएगा। और जिनका लीवर से प्रॉब्लम है वो लिवरली फोर्टी का यूज कर सकते हैं, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ये भी दवा लिए थे, लीवर में भी कोई अगर दिक्कत है तो आप ले सकते हैं, वरना आपका C B S, C C G और बी पी के लिए सिप्लार ए एल चालीस ले लीजिए, अस्सी रुपया आपका मतलब कि समथिंग छिहत्तर के करीब मिले, पंद्रह टैबलेट होता है इसमें। और आप अपना देख लीजिए आपके हिसाब से कि कब तक आप इस मतलब कि लेकर आप ले लेंगे और एक एक दिन आपको इसका यूज करना है, ठीक है। और ये आपका री मेडिकल तक चलेगा, जैसे ही आपका ग्रीन कार्ड मिल जाएगा इसका यूज करना आप छोड़ दीजिएगा, ठीक है। तो इसका कोई ऐसा सीन नहीं है कि साइड इफेक्ट है, नॉर्मल सा टैबलेट है आपका। और अगर आपको भी डाउट है तो आप डॉक्टर से भी इसका एक बार इस टैबलेट के बारे में पूछ सकते हैं, अदरवाइज आपके ऊपर डिपेंड कर, मेरे पे भरोसा है तो आप इसे डॉक्टर नहीं समझिए।
आगे देखते हैं। तो यहाँ पर ये तो एम एच ये सब आपको नहीं बताना है इनका। ये तीस को री मेडिकल इकतीस जनवरी दो से बीस रिव्यू बीपी में मुझे रोका था, झांसी रिपोर्ट ये इतना ही क्लियर नहीं बता पाए और आगे आपको दिखाते हैं डीएनएस वाला इसमें क्या है क्या? मैं डीएनएस का ऑपरेशन नहीं करवाया था। देखिए मेरा डीएनएस और कलर ब्लाइंडनेस का पॉइंट, कलर विजन का पॉइंट था। ऑपरेशन आप लोग करने से बचिएगा। डीएनएस वाले जो बच्चे हमको सुन रहे हैं ध्यान दीजिएगा, ऑपरेशन आपको नहीं करवाना है, नहीं तो नहीं सूखेगा तो प्रॉब्लम क्रिएट होगा, ठीक। ऑपरेशन नहीं करवाना है माइनर के लिए आपको, आप बिल्कुल मत करवाइए, ठीक है। आप जाइए अपना मेडिकल री मेडिकल करिएगा। आगे आपको बता दें, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर सात को डॉक्यूमेंट्स के बाद अगले दिन आठ, यहाँ पर टाइम भी लगता है काफ़ी ज़्यादा यार। जो बच्चे ऑपरेशन करवाए थे वो चार थे, उनमें से तीन फिट हुए थे। अब देखिए जैसे कि डीएनएस वाले जो बच्चे ऑपरेशन करवाए थे वो चार बच्चे थे, तीन अनफिट हो गए, तीन अनफिट हो गए, एक फिट हुए। तो उनका क्या सीन था कि वो सात डीएनएस वाले, टोटल दस को में से सात डीएनएस वाले चार अनफिट हुए थे और तीन फिट हुए। सात डीएनएस वाले बच्चे थे जिसमें से सा चार अनफिट और तीन ही फिट हुए। तो समझ सकते हैं कि क्या सीन हुआ होगा। तो अगर आपको लग रहा है कि डॉक्टर आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा है कि अगर हम आपका ये ऑपरेशन करेंगे तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा, उस वक्त एकदम पूरे तरीके से सूख जाएगा, तब आप ऑपरेशन के बारे में सोच सकते हैं। माइनर वाले बिल्कुल ना करें, मेरा सलाह मानिए, नहीं तो फंसेंगे आप लोग रीमेडिकल में। आगे बताते हैं आपको, डॉक्टर सामने चेयर पर बिठाकर एक पिन से नोज़ के अंदर, देखिए डीएनएस का क्या सीन है कि डॉक्टर सामने से चेयर पर बिठाकर एक पिन से नोज़ के अंदर होल देख रहे थे, जिसका होल दिख रहा था उसे फिट किया, यानी कि जिसका कान नाक के अंदर होल दिखेगा पिन लगाएगा उसको फिट करेंगे डीएनएस में। और एक एनीमिया वाला भी था, उसका भी हेमोग्लोबिन बारह था, उसको अनफिट किया। हेमोग्लोबिन में अगर आपका पॉइंट है तो हेमोग्लोबिन का बात करें तो तेरह से लेकर 16.8 के बीच में आपका रहना ज़रूरी है। एक बार आपका अगर पॉइंट बना हेमोग्लोबिन में तो आप जांच कराकर आप 13 से 16.8 के बीच में अगर होगा तो आप फिट हो जाएंगे वहाँ पर, तो इसको कर लेना है। हैंड बैंड वालों को मेजर कर रहे थे, जिसका 15 डिग्री से ज़्यादा था उसको अनफिट किया। हाथ में अगर आपका हैंड बैंड का प्रॉब्लम है तो आप हाथ का देख सकते हैं कि अगर आपका 15 डिग्री से ज़्यादा होगा तो आपको अनफिट किया जाएगा। आगे बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर अभी बात करेंगे आपका, देखिए यहाँ पर नहीं अभी बताया कुछ, वहाँ पर देखिए सर्जिकल वाले को भी रिपोर्टिंग था तो वहाँ उनका चेक किया, ज़्यादा बच्चों को रेफ़र कर रहे हैं, यानी कि ज़्यादातर बच्चे को रेफ़र कर रहे हैं। भाई जिसका भी ग्वालियर है उसको फिट कर देंगे, वो ईसीजी में बस वो टेंशन ना ले। ईसीजी में यहाँ पर इनको एक और इनका एक गाइड मिला कि ईसीजी में वो बस टेंशन ना ले, अपना ईसीजी के टाइम पर पानी पीते रहें और रिलैक्स, मतलब कि रिलैक्स रहें और टेंशन ना ले बिल्कुल भी। आपको क्या करना है कि ईसीजी शुरू होने से पहले और ईसीजी मतलब जैसे ही शुरू होने वाला है, आप पानी अपना एक दो बोतल अपना रखिए और का पानी सही होना चाहिए, ठीक है। पानी अब ये नहीं कि आप कहीं से भी ख़रीद कर पानी जो बढ़िया क्वालिटी वाला होता है दो तीन बोतल रख लीजिएगा कि बार बार आपको पानी पीजिएगा, सही रहेगा। और लंबा सांस आपको ऑक्सीजन काफ़ी ज़्यादा अंदर ले लेना है, उसको छोड़ना है जब आपका शुरू होने से पहले। ऑक्सीजन जितना रखेंगे आपका मतलब कि आपका सांस जो सही रहेगा और ईसीजी भी आपका अच्छा आएगा। तो आगे बात कर लेते हैं, यहाँ पर देखिए ईसीजी में ज़्यादा लोग पास हो गए, क्लियर। ईसीजी में ज़्यादा लोग पास हो गए, ईजी है मतलब कोई दिक्कत नहीं होगा। और यहाँ पर एक्स्ट्रा वेट का बात करें तो अगर आप वेट में ओवर वेट अंडर वेट अगर आपका प्रॉब्लम हुआ तो दो केजी तक आपका, दो से तीन केजी ऊपर नीचे आपका चलेगा। रेंज से अगर आपका उतना नहीं हो पाया, ऊपर ही थोड़ा सा आप कम रह गया, तो दो दो के जी आप आराम से रेंज तक ऊपर अगर रखेंगे तो चलेगा आपका। नीचे दो के जी रेंज से अगर आप रखेंगे कम तो चलेगा, इससे ऊपर नीचे ज़्यादा जाएगा, दो तीन से ऊपर चला गया तो इसका मतलब है कि आपका दिक्कत हो जाएगा। तो यहाँ पर बोले इसमें भी रेंज से दो से तीन के जी तक ले लेगा। आ, तो आपको समझ में आएगा सर्जरी अलाउड है या नहीं है, तो बात कर लेते हैं। सीबीएस वाले थे सर, सीबीएस वाले भी थे क्या? तो दो थे, दोनों फिट हो गए। सीबीएस वाले दो थे, दोनों फिट। तो एक्स्ट्रा वेट का बात करें तो दो के जी तक, और इसमें भी आपका ये सब हो गया। सर्जरी, सर्जरी का बात करें तो सर्जरी का बात करें तो सर्जरी सूखा होना चाहिए सर, नहीं तो आउट कर देंगे। अगर आप सर्जरी किसी भी चीज़ का कराएं तो उसको सूखा होना काफ़ी ज़रूरी है, नहीं होगा आप बाहर जाएंगे, तो मतलब कि आउट कर देंगे। तो यही है सर, मुझे भी बहुत टेंशन हो रहा था कि सर ई मेडिकल में क्या होगा। देखिए इनका भी आपको रेड कार्ड दिखा रहे हैं, पॉइंट्स बना है इनका, ठीक, खटखट का आवाज़ आ रहा था, ठीक, ये जो स्क्वाट करते हैं ना तो उसमें इनका आवाज़ आ रहा था, तो पॉइंट बन गया था। तो मुझे भी बहुत टेंशन हो रहा है कि सर ई मेडिकल में क्या होगा, स्क्वाट्स में ऊपर करने में घुटनों से आवाज़ आता था, इसके लिए मतलब कि मैं क्या करूँ, कुछ सर बताइए। तो री मेडिकल पाँच फरवरी को बागडोगरा में पड़ा था, दार्जिलिंग में। तो इनका देखिए आगे क्या सीन हुआ, तो इनका मेडिकल जो, जो क्या था कि क्लियर हो गया था, खटखट का आवाज़ आने के बाद भी इनका क्लियर हुआ था। सत्रह ई एन टी वाले देखिए बारह को यहाँ पर डी एन एस में पाँच को फिट किया, सत्रह ई एन टी वाले आठ को फिट किया था और डी एन एस में पाँच को फिट किया। डी एन एस में कितने थे पॉइंट, जो ऑपरेशन करवाए थे, जो ऑपरेशन करवाए थे वो अनफिट हो गए थे। किसमें किसमें आठ डी एन, आठ बच्चे डी एन एस में थे, पाँच फिट हुए, तीन आउट हो गए थे। तो तीन क्यों आउट हुए तो मैंने पूछा इनसे, तो बताएं कि ईयर तो तीन इसलिए तीन में कहाँ, हाँ ऊपर की तरफ शायद ऑपरेशन सही नहीं था उनका, इसीलिए उनको अनफिट किया। और टोटल रिपोर्टिंग कितना था तो ई एन टी में सत्रह थे और डिपार्टमेंट वाइज था, और दो को जीभ में प्रॉब्लम, एक फिट हुआ, ईयर में काफ़ी आउट हुए, दो को केवल फिट किया। इनका जो बताएं, इनका ईयर में वाइट स्पॉट का प्रॉब्लम था, देखिए यहाँ पर, बट इनका देखिए ईयर में वाइट स्पॉट का पॉइंट क्लियर होता है, ठीक है, सबको ये बताकर बता देना कि मेरा क्लियर हुआ था। और सर्जरी का बात करें तो मेडिकल में देखिए यहाँ पर इनको ने बताया कि सर्जरी मेडिकल से इनका सर्जरी था, ये वाई ग्रुप में पिछला इंटेक में ट्रेड ट्रेनिंग के लिए इनका हो गया, अभी ट्रेड ट्रेनिंग में है, पटना के थे।
फ़ेज़ टू में कितने, फ़ेज़ टू से कितने दिन पहले ऑपरेशन का मेडिकल से ये एक महीने पहले ऑपरेशन करवाए थे। कब? मेडिकल से एक महीने पहले। सर्जरी वाले से मेरा यही एडवाइस रहेगा कि जब वो सर्टिफिकेट बनाए तो मेडिकल से नौ वीक पहले का सर्टिफिकेट बनवाए डॉक्टर से। मेडिकल के वक्त क्या प्रॉब्लम था कि वो लोग अनफिट किए, आठ वीक पूरा नहीं था, आठ सप्ताह का पूरा अगर आपका ऑपरेशन clear हो गया है तो आपका हो जाएगा। अगर नहीं सूखेगा तो दिक्कत है, सूख गया और पूरी तरीके से एकदम कोई दिक्कत वाला बात नहीं है, उजला नहीं दिख रहा है तो बच जाएंगे आप लोग। तो कुछ इस तरीके का सीन था, लेकिन वहाँ पर सर्टिफिकेट चेक नहीं कर रहे थे, सिर्फ जख्म देख रहे थे कि भरा है कि नहीं भरा है। अगर मार्क स्ट्रेस दिखा तो मार्क दिखा तो मार्क्स तो अगर ऑपरेशन कराएंगे तो वो तो दिखेगा ही, ठीक, मार्क्स तो दिख ही रहा था, बस वो उजला टाइप का नहीं रहना चाहिए। और भाई जी कुछ डॉक्टर पर भी डिपेंड करता है, मूड वूड पर। इन्होंने बताया है कि हम लोग का जो डॉक्टर चेक करे तो उनका मूड सही था, वे लोग नज़र देखते जख्म को, फिर मतलब कि ये सब सही था तो इनका मतलब कि हो गया। तो फिजिकल में कोई प्रॉब्लम है, present of mind, presence of mind वहाँ पर भी काम आता है, लेकिन जब सब कुछ ठीक था तो सब कुछ ठीक है। अब आगे आपको दिखाते हैं सीवीएस के बारे में। आप लोग पूछते हैं कि सीवीएस सर क्या होता है, what is CVS. तो देखिए यहाँ पर कि जो यहाँ पर हम बात करते हैं ईसीजी वाले चेकअप से पहले पानी पिए। इन्होंने भी यही बात बताया कि ईसीजी वाले क्या करेंगे कि अपना जो भी आपका री मेडिकल हो तो दो तीन बोतल तो आप पहला पानी बढ़िया क्वालिटी वाला लेकर जाएंगे, एक बोतल ख़त्म होता है एक बोतल और पी लेते हैं। तो सर ईसीजी वाले बोले कि चेकअप से पहले पानी पिए और मन से लॉफिंग करें। सीवीएस सीवीएस चेकअप से पहले थोड़ा सा हो सके तो वार्म अप कर ले। सीवीएस में जब आपका चेकअप हो तो जानते हैं कि आपका सीवीएस में ही केवल पॉइंट है, तो वार्म अप थोड़ा सा पहले कर ले आप लोग। और घर जो भी आपको टाइम मिले, क्योंकि री मेडिकल में तो तीन चार दिन पाँच दिन सात दिन भी लग जाएगा, कितना दिन भी लग सकता है। तो सीवीएस वाले आप चेकअप से पहले वार्म अप कर ले, थोड़ा बहुत आप वार्म अप करके बॉडी को गर्म कर ले, आपका हार्ट बीट आपका सही रहेगा। और ये सबसे बेटर सोल्यूशन है, वार्म अप कर ले। सीवीएस आपका स्टार्ट होने से पहले वार्म अप कर ले। और एक टैबलेट्स जो बताए वो है आपका। और अब आपके आगे देखते हैं कि क्या सीन था यहाँ पर। और इन्होंने बताया कि देखिए सीवीएस हम पूछें कि सीवीएस में पॉइंट क्यों मिल रहा है, तो जब सर मुश्किल टाइम होता है तो ह्यूमन जो आपका इंसान का हार्ट ब्लड को जल्दी जल्दी पंप करने लग जाता है, ठीक। तो किसी का एक क्या होता है कि ये कम होता है और किसी का हाई रहता है। जब ब्लड पंप करता है तो किसी का ज़्यादा किसी का कम। ब्लड सर्कुलेशन की स्पीड भी इंक्रीज हो जाती है, जिससे कम प्रेशर वाले एरिया जैसे कि आपका माउंटेन्स पर ऐसे ह्यूमन के लिए डर लगने लगता है। और एट लास्ट कहूँगा कि अपने ब्रेन पर प्रेशर ना ले, दिमाग पर ज़्यादा प्रेशर, ब्रेन को फ्री रखिएगा और ज़्यादा आपको सोचना नहीं है, और आराम से मेडिकल दे आपका इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। इनका भी देखते हैं। हेलो भाई, मेरा ईसीजी में पॉइंट है, हो सकता है क्या? देखिए ईसीजी वाले एक और मिले आपको, फिट हो गया। अब आगे मैसेज है भाई मैं फिट हो गया फ्रॉम दिल्ली, चलो अच्छा है। तो अब आपको समझ में आया होगा कि क्या सीन है। कुछ लेफ्ट एक्सरे वाले भी उन्हें को मतलब कि पूरा का पूरा बीस बच्चे थे टोटल, उसमें से आई वाले थे बारह और दो को फिट किया, बाकी सब अनफिट हो गए। हम सबको फिट किया, ईसीजी वाले सारे के सारे फिट हो गए थे। तो आपको क्लियर समझ में आ गया कि ईसीजी क्या है, सीवीएस क्या है और बीपी से प्रॉब्लम है तो दवा टैबलेट आपको बता दिए। और अगला कोई अगर आपका पॉइंट है तो नीचे आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा ताकि उस पर हम वीडियो बना पाएँ आपका, और जिनका रीढ़ की हड्डी में प्रॉब्लम है उनका भी सही हो जाएगा। ठीक, ये सब पॉइंट माइनर के लिए अगर आपको पॉइंट बिना है तो ये री मेडिकल वाले आपका क्लियर करेंगे, ये आप एक भी इसमें से आउट नहीं होंगे आप लोग। ठीक, और बाकी का प्रॉब्लम टेलीग्राम और व्हाट्सएप तो मिल ही जाता है आपको। एक एक थोड़ा सा मैसेज करिए रात में आप लोग, ठीक है, क्योंकि दिन भर हम क्या है कि अब मैसेज देखेंगे तो मेरा भी टाइम ख़त्म हो जाता है। और आपको जैसा भी वीडियो लगा होगा तो शेयर करिएगा और लाइक कमेंट और सब्सक्राइब मार दीजिएगा, क्योंकि ऐसा आपके लिए कोई नहीं कर सकता है, हम चैलेंज के साथ कह सकते हैं।